Hello all of you, welcome to my channel. मैं आज आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ एक पिकअप पाइल रीडिंग, जिसमें हमारे पास दो ग्रुप हैं और आपको एक चुनना होगा। तो आज की रीडिंग का टॉपिक रहने वाला है कि आपके पर्सन का क्या हाल है आपके बिना, यानी कि आपके बिना वो क्या सोच रहे हैं, किस सिचुएशन में हैं, क्या फील कर रहे हैं, आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे। वैसे तो हमारे पास दो पाइल हैं, तो ये रीडिंग आपसे एक्यूरेटली मैच हो जाएगी, ये यानी कि 90% मैसेजेस आपसे मैच हो जाएंगे। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है तो कुछ परसेंट तो ज़रूर मैच होगी, क्योंकि जनरल रीडिंग होती है गाइस, स्पेसिफिक रीडिंग नहीं होती। लेकिन मुझे ज़रूर ऐसा लग रहा है आज इंट्यूटिवली कि मैसेजेस ज़रूर आपसे मैच होंगे। ओके, तो गाइज़ यहाँ पर हमारे पास दो ग्रुप हैं, जिसमें हमारे पास A B C D E F G H I J K L M है और अगले में है एन ओ पी क्यू, यानी कि rest A B C D. Okay, मैं भी क्या गाना गाने लगी। <laughs> Okay, sometimes I behave very childish, sorry for that. तो यहाँ पर ऐसा हम देख पा रहे हैं, तो अगर आपको आपके पर्सन का जो भी नाम से अक्षर है, यानी कि अगर उनका कुछ भी नाम है, जैसे मेरा नाम शिवांगी है तो मेरा नाम एस से है, तो यहाँ पर एस है, तो आपके पर्सन का भी जो अक्षर है नाम का पहला, आप उसे चूज़ कर सकते हैं और उसी के हिसाब से रीडिंग देख सकते हैं। ये रीडिंग गाइस पूरी तरह TimelessTimeless रहेगी, आप जब भी देखेंगे ये वीडियो आपसे मैच होगा, क्योंकि कोई वीडियो या कोई रीडिंग जब भी आप तक पहुंचती है तभी उसका अर्थ होता है आपके लिए, तभी उसमें मैसेज होता है आपके लिए। मैं भी कई रीडिंग्स देखती हूँ, मैंने भी कई रीडिंग्स देखी हैं, तो भले ही वो वीडियो मुझे छः सात महीने बाद मिलता था, लेकिन अगर वो TimelessTimeless होता था तो you know मैं भी उसे सीख पाती थी पहले जब ऐसा होता था। तो ऐसा है। और गाइज़ ये रीडिंग सभी साइंस के लिए है, आपका कोई भी साइन हो, आपके पर्सन का कोई भी साइन हो और आपकी कोई भी सिचुएशन हो, आप नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं या फिर कमिटेड हैं, डाइवोर्स्ड हैं, सेपरेटेड हैं, ये हर सिचुएशन के लिए है, चाहे आप सिंगल क्यों ना हो। ओके व्यूअर्स, तो अगर आपसे एक और रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग subscribe कर लीजिए मेरे चैनल को, क्योंकि आप ही के सब्सक्रिप्शन से यह वीडियोस उन लोगों तक पहुंच पाएंगे जो लोग प्रॉब्लम में हैं, पेन में हैं, और आप ही ज़रिया बन पाएंगे उनकी हेल्प का। क्योंकि अभी सिचुएशन भी you know world wide ऐसी चल रही है कि सब लोग बहुत प्रॉब्लम में हैं, कोई भी सुकून में नहीं है, किसी को फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, किसी को हेल्थ प्रॉब्लम है, किसी को you know किसी को एंजाइटी है, किसी को स्ट्रेस है, तो यहाँ सब प्रॉब्लम में है। अगर हम उन तक ये अपनी रीडिंग्स पहुँचा दें या उन तक कोई डिवाइन गाइडेंस पहुँचा दें तो उनको हेल्प होती है। इसीलिए मैं कहती हूँ व्यूअर्स कि आप लोग subscribe करें और वीडियो को like करें ताकि यह वीडियो औरों तक पहुँच पाए। तो चलिए, आप अपने, आपने अपने पर्सन के नाम का अक्षर ऑब्वियसली आपको पता है तो आपने चुन लिया है। तो हम यहाँ पर रीडिंग शुरू करते हैं। ये है ग्रुप वन और ये है ग्रुप टू। ओके, तो ग्रुप वन में तो ए बी सी है और बाकी ग्रुप टू में है। ओके, तो यहाँ तो एम तक है, देख लीजिए।
A to M group one में है और N to Z group two में है व्यूअर्स। तो चलिए फर्स्ट ग्रुप का हम चेक करते हैं कि आपके पर्सन का क्या हाल है आपके बिना। चलिए देखते हैं। King of wands, okay viewers, four of pentacles, यहाँ ओके तीन कार्ड आए हैं, हम तीन नहीं लेंगे। टेन ऑफ सोर्ड्स, तो ये हाल है आपके पर्सन का आपके बिना। ओह shit man. <laughs> Okay, clarify king of wands, okay, six of wands, clarify, okay, two of pentacles. Wands wands से क्लैरिफाई हुए हैं, पेंटिकल्स पेंटिकल्स से क्लैरिफाई हुए हैं। Cups, nine of cups, okay, energy of deck is nine of wands, देख सकते हैं आप। तो जिन्होंने ग्रुप वन चूज़ किया था उनके पर्सन का क्या हाल है उनके बिना, हम चेक करते हैं व्यूअर्स। थोड़ा एक कार्ड यहाँ शिफ्ट कर देते हैं ताकि आपको इजीली विजिबल हो जाए। तो गाइज़ यहाँ पर देखकर ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन, पहली बात तो ये कि बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं, काफ़ी टेंशन में हैं, काफ़ी सोच रहे हैं आपके लिए। देखिए जैसे ये एनर्जी ऑफ डेक मुझे दिखा है, पहले मैं इसको रीड करना चाहूँगी। यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कोई व्यक्ति है जो जिसके पास बहुत कुछ था और वो अब खोया हुआ है कि उसने क्या-क्या खो दिया। मतलब अब वो ये सोच में पड़ गया है कि मैंने क्या-क्या खो दिया, मेरे पास तो कितना कुछ था, सिर्फ मैंने अपनी गलतियों की वजह से अपने जो मेरे जो लोग सच में मेरे करीब थे, जो लोग मुझ जो लोग बहुत ऑनेस्ट थे मेरे साथ, जो लोग बहुत लॉयल थे, मैंने उन्हें खो दिया, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। ऐसा भी लग रहा है गाइस कि आपके पर्सन, ओके, यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन को बहुत पेन फील हो रहा है, बहुत बुरा लग रहा है इस बात का कि आप उन्हें छोड़कर चले गए हैं, लेकिन ना वो दिखा ऐसे रहे हैं, you know बनावटी थोड़ा बन के बैठे हैं, दिखा ऐसे रहे हैं कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, I am okay without you, मेरी लाइफ तो बहुत मस्त है, ऐसा दिखा रहे हैं आपको। यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है गाइस कि यहाँ पर आपको You know ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन ने शायद चीट किया था। अगर चीट नहीं किया था तो कुछ ऐसी बातें होंगी जो आपसे छिपाई थी, आपको बताई नहीं थी। हम्म। क्योंकि गाइज़ अब तो आपके पर्सन आपको काफ़ी ऐसा देख रहे हैं कि आप काफ़ी you know अपनी लाइफ में ग्रो कर रहे हो, आप काफ़ी ब्यूटीफुल हो गए हो, यानी कि आपने अपने लुक्स पर बहुत वर्क किया है, आपने अपने ऊपर बहुत फोकस दिया है और आप काफ़ी पहले से कॉन्फिडेंट हो गए हो। तो व्यूअर्स पहले आप ऐसे रहते होंगे कि बहुत जल्दी घबरा जाते होंगे, डरे डरे से रहते होंगे, आपको बहुत घबराहट होती होगी कि ये मुझे छोड़ कर ना चले जाएँ, ये मुझे छोड़ कर ना चले जाएँ, इस बात का आपको हमेशा डर रहता होगा। लेकिन यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन अब सोच रहे हैं कि आप कम्प्लीटली चेंज हो गए हो, कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म हो गए हो, पहले से काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गए हो, काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल और गुड लुकिंग हो गए हो और आप में काफ़ी पावर आ गई है। पहले आप बहुत ही पावरलेस टाइप के पर्सन थे, बहुत ही हेल्पलेस और होपलेस थे, लेकिन अब आपके पर्सन को ऐसा लगता है आपको देखकर कि आप अपनी लाइफ में you know सही डायरेक्शन में जा रहे हो। तो ऐसा लग रहा है उन्हें आपके बारे में। और उनका हाल तो गाइज़ ये है कि उन्हें बहुत तकलीफ़ हो रही है, उनका ये हाल है टेन ऑफ सोर्ड्स जितना, उन्हें बहुत पेन हो रहा है आपको खोकर, उन्हें आपकी वैल्यू रियलाइज़ हो रही है, लेकिन वो दिखाएंगे ऐसे आपको, यहाँ पर ऐसा लग रहा है मुझे कि वो दिखा ऐसा रहे हैं कि मैं तुम्हारे बिना खुश हूँ, मेरे पास सब कुछ है, ठीक है, तुम तो मुझे क्या ही दुखा दुखी करोगे या करोगी, मेरे पास सब है, मेरे पास प्यार है, ये है वो है, मेरे पास फैमिली है, पैसे हैं। वो आपको दिखावा ऐसा कर रहे हैं कि वो बहुत इंजॉय कर रहे हैं, लेकिन सच में तो गाइस वो आपके लिए बहुत पॉजेसिव है। ये फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड बताता है कि वो बहुत पॉजेसिव है और ना आपको लेकर उन इतने प्रोटेक्टिव हैं कि अगर आप किसी और से बात करें, किसी और को अपनी अटेंशन दें या इम्पोर्टेंस दें या अपना टाइम स्पेंड करें किसी और के साथ या किसी और का offer you know offer accept करने के बारे में सोचे तो आपके पर्सन को बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, इवन उन्हें गुस्सा आ जाएगा। तो आपके पर्सन को गुस्सा भी काफ़ी आता होगा यहाँ पर, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि उनमें ऐसा लग रहा है यहाँ पर कि एटीट्यूड बहुत है। यहाँ पर ये रीडिंग जो निकल कर आई है, ऐसा लग रहा है कि किसी ऐसे पर्सन के बारे में बात हो रही है जिसमें बहुत एटीट्यूड है, ओके, जो झुकना कभी पसंद नहीं करता, कभी सॉरी बोलना पसंद नहीं करता, उसे हमेशा जीतना पसंद है, हर चीज़ में आगे रहना पसंद है और अपनी गलती होने पर भी माफ़ी मांगना बिल्कुल नहीं पसंद। तो आपके पर्सन, सॉरी गाइस अगर आपको बुरा लगा हो, लेकिन मुझे यहाँ लग ऐसा रहा है काफ़ी ज़्यादा एटीट्यूड और ईगो है उनमें कि you know मैं, उनको तकलीफ़ भी है, लेकिन तकलीफ़ होने पर भी वो अपने ईगो और अपने एटीट्यूड को ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं कि मेरा ईगो मुझे अलाउ नहीं करता कि मैं उनको जाके अपना पेन बताऊँ, अपना पेन कन्फेस करूँ। वो आपको यही दिखाएंगे और यही बताएंगे कि मैं बहुत बेहतर हूँ, बहुत अच्छा हूँ पहले से, या बहुत अच्छी हूँ।
आपके आगे बहुत अच्छे ही बन के रहेंगे और आपको ऐसा भी दिखा सकते हैं कि उनकी तो शादी होने वाली है, उनको तो रिश्ते आ रहे हैं, आपको ऐसा शो कर सकते हैं, पर ऐसा है कुछ नहीं। यहाँ पर ऐसा लग रहा है गाइस कि आपके पर्सन ने आपसे बात छुपा के रखी कोई थर्ड पार्टी को लेकर। अभी थर्ड पार्टी कुछ भी हो सकता है, उनकी फैमिली या उनके घर पे कोई शादी की बात चल रही थी या कोई उनकी गर्लफ्रेंड थी, कोई कोई एक्स पार्टनर, काफ़ी बातें हैं जो उन्होंने आपसे छिपा के रखी, आपको झूठ बोल दी, आपको बताया नहीं। और you know आप और दो सिचुएशंस को जगल करते रहे, दो सिचुएशंस के बीच में ना बैलेंस करते रहे, एक आप और एक कोई और सिचुएशन। तो और उन्होंने थर्ड पार्टी को बोलूँगी मैं कोई और सिचुएशन, तो जगल करते रहे, जिसकी वजह से गाइज आपको काफ़ी दुख पहुँचा है यहाँ पर। तो अब आपके पर्सन रियलाइज़ कर रहे हैं आपकी वैल्यू, उनका बहुत मन करता है कि वो जिस तरीके से आप इम्प्रूव हुए हैं, ग्रो कर रहे हैं, आपके पर्सन आपकी तरफ एक्शन लें, आपको ऑफ़र दें, आपको you know अपनी लाइफ में वापस लेकर आएँ और you know सब कुछ लॉन्ग टर्म हो जाए, ठीक हो जाए। लेकिन ये सब उनके मन की कहानियाँ हैं। रियल में तो वो गाइस अपने प्राउड ही बन के बैठे हुए हैं, कुछ शो नहीं करना चाहते। यहाँ पर भी मुझे ऐसा लग रहा है कि उनको काफ़ी सोच विचार कर रहे हैं, काफ़ी स्ट्रेस है उनको, लेकिन फिर भी वो इस बात को वैल्यू दे रहे हैं कि मैं क्यों जाऊँ पहले से, मैं क्यों सॉरी बोलूँ। तो यहाँ पर उनका यही हाल है। तो गाइज़ आपके पर्सन का यहाँ मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन को हीलिंग की सख्त ज़रूरत है। देखिए एस ऑफ कप्स भी रिवर्स में है आगे, टू ऑफ कप्स भी रिवर्स में है आगे। तो ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन को ना हीलिंग की काफ़ी ज़रूरत है। देखिए इस तरह से वो परेशान है, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो खुद से ही परेशान हैं। उनका ईगो, उनका एटीट्यूड या जो उनका गुस्सा है वो उनको ही परेशान कर रहा है। कहते हैं ना कि अगर आप अगर कोई गलत गुस्सा करेंगे या गलत चीज़ में भी अपने आप को सही समझेंगे तो आप किसी का नुकसान नहीं कर रहे हैं, आप खुद का ही नुकसान कर रहे हैं। तो आपके पर्सन का भी यही हाल है, इस तरह से वो फ्रस्ट्रेट होते हैं, चिड़चिड़ाते हैं, उनका बिहेवियर भी इतना चिड़चिड़ा हो गया होगा कि वो किसी से भी बात करते होंगे तो बहुत आसानी से उन्हें गुस्सा आ जाता होगा, किसी की फीलिंग समझ नहीं पाते होंगे, काफ़ी चिल्ला देते होंगे। हो सकता है गुस्से में उन्हें अपने हाथ पैर यहाँ वहाँ मारने की आदत भी हो कि जिससे कभी दीवार पर पंच मार दिया या दरवाजे पर या फिर कुछ चीज़ फेंक दी उठा के, इस तरीके का उनका गुस्सा हो गया होगा। अभी मैं कह रही हूँ ये स्ट्रेंथ का कार्ड देखकर कि उन्हें स्ट्रेंथ की बहुत ज़रूरत है। और मैं अगर अलग तरीके से कहूँ तो मैं कहूँगी कि उन्हें हीलिंग की और उन्हें रिलैक्स होने की बहुत ज़रूरत है। वो काफ़ी लोड लेकर बैठे हैं अपने ऊपर, you know कि फ़ील कुछ करना, फ़ील हम दर्द कर रहे हैं, हमें बुरा भी लग रहा है, हाँ हम रियलाइज़ भी कर रहे हैं कि वो अच्छा पर्सन था जो हमारी लाइफ से चला गया, लेकिन हम शो कुछ और कर रहे हैं। तो ये डुअल तरीके की पर्सनैलिटी जीने के लिए आपको बहुत फ्रस्ट्रेशन होती है, आप बहुत पेन फील करते हैं ऐसे, ऐसे समय में और आप you know relax नहीं रह पाते। तो यहाँ उनको ज़रूरत है रिलैक्स रहने की, थोड़ा स्ट्रेंथ गैदर करने की और थोड़ा आगे बढ़ने की लाइफ में। तो उनका तो गाइस हाल बुरा है आपके बिना, काफ़ी मुझे ऐसा लग रहा है। तो चलिए जिन्होंने ग्रुप टू चूज़ किया था उनकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं।
ग्रुप टू जिन्होंने ये चूज़ किया था N O P Q R S T U V W X Y Z तो अब ग्रुप टू की रीडिंग शुरू हो रही है व्यूअर्स, तैयार हो जाइए कि आपके पर्सन का क्या हाल है आपके बिना। अच्छा, काफ़ी लोग मुझे बोल रहे थे कि मैं टाइम टाइम स्टैम्प डालना भूल रही हूँ कुछ दिनों से। सॉरी गाइस, मैं काफ़ी you know मैं भी स्ट्रेस में थी, मेरा भी दिमाग कई सारी चीज़ों में एक साथ you know <laughs> काम कर रहा था, मल्टी। चलिए छोड़ो, मैं आपको बात ये सब बातें करने का समय नहीं है, टाइम बहुत वेस्ट होगा आपका। तो क्या आपके पर्सन का हाल है आपके बिना, बताइए universe, what is the situation of their person without them, बताइए बताइए हमारे व्यूअर्स के बिना उनके पर्सन का क्या हाल है। इतने सारे कार्ड्स हैं, one by one. Okay, five of swords का कार्ड है। ओके व्यूअर्स, ओके ये क्या है? Okay, the lovers, that's interesting. ये हाल है उनका। ऐसा लग रहा है काफ़ी झगड़े कर रहे हैं वो लोगों से, परिवार से लड़ रहे हैं या दोस्तों से लड़ रहे हैं, या हो सकता है आपसे ही झगड़े कर रहे हों, या झगड़े हो चुके हों आपसे, आर्ग्यूमेंट्स हुए हों आपसे, ऐसा भी लग रहा है मुझे। लेकिन गाइज <laughs> यहाँ पर चलता रहेगा कि एक इंसान भागेगा और एक पीछे आएगा, क्योंकि ये ट्विन फ्लेम कनेक्शन लग रहा है मुझे। नहीं तो ये सोल सोलमेट कनेक्शन है, पर मुझे लग रहा है कि ट्विन फ्लेम कनेक्शन है। Knight of wands, okay, full of passion. आपके पर्सन आपके लिए पैशन फील कर रहे हैं। ओके, टू ऑफ कप्स, देख लीजिए गाइज, प्यार तो यहाँ भरपूर है। लवर्स और टू ऑफ कप्स आ गया तो गाइज मुझे नहीं लगता कि आपको मेरे क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है। अब आप खुद ही देख सकते हैं आपके पर्सन की क्या सिचुएशन है आपके बिना। लाइक लड़ तो लिए हैं, ऐसा लग रहा है आपसे, आपसे दूरी बना ली है या आपने उनसे दूरी बनाई है, लेकिन दोनों एक दूसरे के बिना रह तो नहीं पा रहे। <laughs> सॉरी गाइस, काफ़ी कार्ड्स गिर गए, खुशी के मारे ना शफल ही गलत कर दिया। ओके, द वर्ल्ड का कार्ड आ रहा है। देखिए काफ़ी अच्छे कार्ड्स अनफोल्ड हो रहे हैं। देखिए world, ten of pentacles. Okay, तो मैं दोबारा शफल करूँगी, अभी नहीं लूँगी मैं। काफ़ी सारे कार्ड्स अनफोल्ड हो गए हैं मुझे। ओके, फिर से तीन कार्ड अनफोल्ड हो गए। लगता है आपके पर्सन बहुत ज़्यादा अच्छा फील कर रहे हैं। यहाँ पर दो कार्ड्स हो गए हैं पॉप आउट, और दो ही चाहिए थे हमें। देखिए दोनों कार्ड गाइस मैंने कितने पॉजिटिव है, मैंने कहा ना आपकी रीडिंग बहुत पॉजिटिव जा रही है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून आया है और आगे आया है द हायरोफेंट, देख सकते हैं आप।
आपको ट्रिपल फाइव दिखता होगा व्यूअर्स, मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर आपको ट्रिपल फाइव दिखता होगा, या आपके पर्सन के नाम में पाँच अक्षर होंगे, या उनका बर्थडे पाँच तारीख को होगा, या पाँचवें महीने में होगा, उनका नहीं तो आपका हो सकता है ये सब चीज़ें, या आप लोग पाँच साल पाँच महीने या पाँच हफ्ते पहले मिले होंगे। कुछ पाँच से कनेक्शन है आप लोगों का। ओके व्यूअर्स, बताइएगा मुझे क्या कनेक्शन है। गाइस मुझे लग रहा है कि आप लोगों का ट्विन फ्लेम कनेक्शन है यहाँ पर, या तो सोलमेट कनेक्शन है, क्योंकि ये डिवाइन लव है, ये ना यूनिवर्सली गाइडेड है। आ, आपका ये जो कनेक्शन है ये आपका बनाया हुआ नहीं है, ये पास्ट लाइफ कनेक्शन है। आप लोग यहाँ रीयूनियन के लिए आए हैं, यहाँ ऐसा लग रहा है, क्योंकि एंजल्स आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। गाइस ये आपका बनाया हुआ कनेक्शन नहीं है, ये डिवाइन का बनाया हुआ कनेक्शन है। तो गाइस ऐसा ही है ये कनेक्शन। आप लोगों को लेसन दे, लेसन यू नो को, मैं क्या बोल रही हूँ, यू नो को, you know को इज़ नॉट ए वर्ड. <laughs> मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आप लोगों को आप अपने लिए, अपने आप के लिए स्ट्रॉन्ग बनाने आया है ये कनेक्शन। आप अपने ऊपर वर्क करें, अपनी ग्रोथ पर ध्यान दें, ये कनेक्शन आपसे वो करवाएगा। क्योंकि अगर आप अपने पर्सन के पीछे भागते रहेंगे, उनको चेस करते रहेंगे, तो वो आपसे दूर भाग जाएंगे। लेकिन अगर आप उन, अगर आप अपने ऊपर फोकस करेंगे तो आपके पर्सन आपकी तरफ आएंगे। तो यही है ट्विन फ्लेम कनेक्शन। अगर आप सोलमेट कनेक्शन में हैं तो गाइस ये लव ना बहुत म्यूचुअल लव है और बहुत ही डिवाइन कनेक्शन है, बहुत ही स्पिरिचुअल लव है आप लोगों का। यहाँ कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं है आपके पर्सन का और आपका एक दूसरे के लिए एकदम प्योर फीलिंग्स हैं यहाँ पर। आप दोनों की ना दिल ऐसा लगता है एक साथ धड़कते हैं। हाँ, ये तो मूवी का डायलॉग है बाजीराव मस्तानी का, एक साथ धड़कते हैं और एक साथ रुकते भी हैं, ऐसा <laughs> लगता है। रुकने का तो कह रहा है पता नहीं है, पता करना भी नहीं है, लेकिन धड़कने का पता है, <laughs> एक साथ धड़कते हैं, क्योंकि दिस इज़ सो ब्यूटीफुल। मैं अभी कार्ड्स पढ़ना शुरू भी नहीं कर पाई हूँ पूरी तरह से, लेकिन चलिए शुरू करते हैं। आपके बीच गाइस रिसेंटली कोई आर्ग्यूमेंट हुआ है या फाइट हुई है या फिर कोई सवाल जवाब हुए हैं, ठीक है। अगर आपसे नहीं हुआ है तो आपके पर्सन किसी और से लड़ रहे हैं, अपने परिवार में, फ्रेंड्स से, फैमिली से, किसी और से लड़ रहे हैं। लेकिन guys they love you a lot, वो आपको बहुत याद करते हैं, आपको बहुत इमेजिन करते हैं और वो आपसे बहुत प्यार कर रहे हैं। व्यूअर्स, हो सकता है कि अब आप, अब आपने अपने ऊपर वर्क करना शुरू कर दिया हो, अपनी ग्रोथ के ऊपर वर्क करना शुरू कर दिया हो, तो आपके जो पर्सन है वो, आ, उनका जो लव है आपके प्रति वो निकल कर आ रहा है। वो एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हों शायद, लेकिन वो कंट्रोल भी नहीं कर पा रहे हैं। इस तरह का प्यार वो आपके लिए फील कर रहे हैं इस समय। उनकी हालत तो यही है। स्पिरिचुअल कनेक्शन है ये, और ये कार्ड हमको द हायरोफेंट का कार्ड भी मिला है, तो ऐसा लगता है बहुत ही डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है। डिवाइन टाइमिंग पे ही सब होगा, ये व्हील ऑफ फॉर्च्यून से ही पता लगता है मुझे, क्योंकि अभी जो भी साइकिल चल रही है, चाहे नो कॉन्टैक्ट की हो, चाहे separation की हो, या आप लोगों में कोई भी छोटी मोटी बात पर आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं या कोई मिसअंडरस्टैंडिंग्स भी हुई हैं, तो वो सब तभी ख़त्म होगा जब व्हील ऑफ फॉर्च्यून यानी कि डिवाइन टाइमिंग आएगी, जब आपके फेवर में होगा फॉर्च्यून तभी होगा। और वो कब होगा? डिवाइन टाइमिंग पर, यानी कि जब यूनिवर्स चाहेंगे When it is meant to be, जब ऐसा होना है तभी वो होगा, आपको बस पॉजिटिव रहना है। यहाँ पर हायरोफेंट का कार्ड बताता भी है गाइस कि ये जो आपका बॉन्ड है, ये कनेक्शन जो है आपका काफ़ी प्योर है, काफ़ी स्पिरिचुअल है और आप लोगों को एक दूसरे के ना वाइब्स भी ग्रैब हो जाते होंगे। आपके पर्सन जब दुखी होते होंगे तो सडनली आप भी दुखी फील करने लगते होंगे अचानक से। पूरा दिन ठीक जा रहा है लेकिन अचानक आप दुखी हो गए, ऐसा भी होता होगा आपके साथ और आपके पर्सन के साथ भी यही होता है क्योंकि आप लोग स्पिरिचुअली कनेक्टेड हैं, आप उनका आधा भाग है उनकी स्पिरिट का, ऐसा लगता है यहाँ पर। तो काफ़ी प्योर रिश्ता है आप लोगों का, बहुत ही डिवाइन रिश्ता है और यहाँ पर पैशन की भी कमी नहीं है। यहाँ पे आपके पर्सन फुल ऑफ पैशन है आपके लिए, उनको आपकी तरफ काफ़ी सेक्सुअल अट्रैक्शन भी है, काफ़ी पैशनेट एनर्जी भी है उनकी। तो यहाँ पर ये रिश्ता एक, एक कंप्लीट ब्यूटीफुल रिलेशनशिप जो होता है उसका पैकेज है। यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि जब भी ये फॉर्चून आपके फेवर में होगा तभी सब कुछ आपके मुताबिक हो जाएगा, जो भी आप देख रहे हैं रीडिंग। तो यहाँ पर ऐसा ही लग रहा है कि आपके जो पर्सन है गाइस वो आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपको मिस कर रहे हैं और आपके लिए बहुत पैशनेट फील कर रहे हैं इस समय। और आपकी जो भी वाइब्स हैं इस समय उनको ग्रैब कर पा रहे हैं, उन्हें लग रहा है कि आप अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं। देखिए एनर्जी ऑफ डेथ जो है हमने चेक नहीं किया था, लेकिन डेथ का कार्ड है। तो गाइज़ यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है। मैंने कहा था कि चीज़ें बदल जाएंगी। ये जो व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड देख के बताया था, मैं कह रही थी कि अब तक जो हो रहा होता आया है वो डिवाइन टाइमिंग आने पर ही ख़त्म होगा, यानी कि छोटी मोटी प्रॉब्लम्स जो आपके बीच हो रही हैं वो सब ख़त्म हो जाएंगी डिवाइन टाइमिंग आने पर। और डिवाइन टाइमिंग में जो व्हील ऑफ फॉर्चून है वो आपके फेवर में होगा व्यूवर्स, यानी आपके कनेक्शन के फेवर में होगा और ये चेंजेस आपके फ़ायदे के लिए ही आ रहे हैं। डेथ का कार्ड मतलब पुराने पैटर्न्स, पुरानी प्रॉब्लम्स वो सब ख़त्म होकर आप लोग नए सिरे से शुरू करेंगे, तब सब जब सब आपके लिए अच्छा होगा, तब आपके लिए चीज़ें आपके फेवर में काम करेंगी। तो गाइज़ आपके पर्सन और आप में तो म्यूचुअल लव है, एक स्पिरिचुअल बॉन्ड है आप लोगों में, ऐसा भी लग रहा है यहाँ पर। एक सेकेंड, आपके पर्सन गाइस काफ़ी you know gym वगैरह करते होंगे और अगर नहीं करते होंगे जिम तो उनको ना उनमें एनर्जी बहुत है। एनर्जी मतलब अगर वो पतले से भी हैं या जिम भी नहीं करते हैं तो एनर्जी मतलब उनमें ताकत है। ताकत, वो दिन भर काम करते रहेंगे तो भी ज़्यादा कहेंगे नहीं कि मैं थक गया हूँ या थक गई हूँ। You know वो उनकी जो विल पावर है, will power is the right word, उनकी विल पावर बहुत होगी। वो एक काम बहुत डेडिकेशन से करते होंगे, जो भी काम करते होंगे। ऐसा भी लग रहा है कि उन्हें पहाड़ और ये सब नदियाँ, उन्हें ये सब बहुत पसंद होगा व्यूअर्स। हो सकता है आपको भी पसंद हो, लेकिन आपके पर्सन को भी बहुत पसंद होगा। ऐसा लग रहा है कि व्यूअर्स आप पहले से ही काफ़ी स्पिरिचुअल हैं, आपको पहले ही काफ़ी स्पिरिचुअल नॉलेज है, आप एक आपको काफ़ी स्पिरिचुअल विजडम है, आपका जो स्पिरिचुअल पाथ है आप उसी पर हैं और आप अपने पर्सन को भी गाइड कर रहे हैं, यहाँ ऐसा लग रहा है। हम्म आपके पर्सन आपके बिना काफ़ी चिड़चिड़े हो गए हैं, उनके झगड़े हो रहे हैं लोगों से और उनकी बन नहीं रही है किसी से क्योंकि आप नहीं हो। जब आप पास नहीं होते तो you know खुशी भी पास नहीं होती, ऐसा लग रहा है उनको। तो गाइज़ ये थी आपके पर्सन की रीडिंग कि उनका क्या हाल है आपके बिना। अगर आपने अगर आपके पर्सन का नाम का अक्षर एन से लेके जेड तक था तो बताइएगा ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई कि नहीं, या फिर कितने परसेंट रेजोनेट हुई और आपके क्या एक्सपीरियंसेस हैं, आप सब मुझे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा viewers, no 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 don't forget that, क्योंकि आप ही के सब्सक्रिप्शन से यह वीडियोस उन लोगों तक पहुँच पाएंगे जो लोग प्रॉब्लम में है, पेन में है। ओके, तो आप ही उनकी मदद का ज़रिया बनेंगे। आप सब्सक्राइब करेंगे ये वीडियोस औरों तक पहुँचेंगे, आप लाइक करेंगे ये वीडियोस और लोगों तक पहुँचेंगे और वो देखेंगे, उन्हें हेल्प मिलेगी। तो वो जानते भी नहीं हैं आपको, लेकिन उनके ब्लेसिंग्स आपको मिलेंगे। तो ऐसा ही होता है, <laughs> ज़रूरी नहीं है कि हम सबको जानते हों। तो व्यूअर्स चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग रीडिंग पर, तब तक के लिए बाय बाय।